आपके साहरा शुरुआत इसी से करते हैं तो जनरली क्या है कि डेटा को लिंक करने के लिए हम एक्वल प्रेस करके और हम इसको स्लेक्ट कर लेते हैं ताकि वो फॉर्मूला लिंक हो जाता है इससे दो प्रॉलम होती है पॉलम एक की आपकी डेटा अगर इंक्रीजडीज होती है तो पिर आपको यहां इंक्रीजràण करना पड़ता है और दूसरी पॉलम होती है कि अगर डेटा भरा हो तो लाट हो जाता है तो मुझे एक अक् reaction फाइल को दूसरे ऍक्सल में ठीस een pien आना है भी होता है सुधीर जी आपने स्टर्टिंग के समय पुछा था कि पावड के इवी connected होगा अब जाहिश सी बात है जो भी जियो इंटरफेस में बता रहा हूँ इंटरफेस सिर्फ 2019 और 16 के लिए है अगर लोड बर्जन है तो यहाँ पर from access आएगा from access में जाईए और यहाँ से excel file को select कर लिए तो हमें data को select किया and हमने import क्लिक किया और उस data वाले फाइल में जितने भी data sheets थे उस sheets आपके सामने यहाँ available हो जाए और यहाँ देखिए आपके सामने data दिख रहा है और मुझे इसको load करना है तो मैं इसको यहाँ दो चीज़े है अगर load करेंगे तो जैसा है वैसा आजाएगा load 2 में आप बताएगा कि आपको connection क्रेट करनी है या पीवट चाहिए फिला हम load पर क्लिक करते हैं load पर क्लिक करते हैं आप देखेंगे data file मेरी my document में बड़ी है और data यहाँ पूरा का पूरा आचुका है आप पूरा का पूरा आचुका है अगर ओके अगर दो चीजें इसमें होती है कि मुझे data इंपोर्ट करना है लेकि मुझे मेरा पूरा का पूरा data इंपोर्ट नहीं करना है मुझे इसमें से कुछ particular columns को इंपोर्ट करने है और मैं एक filter type का बनाना चाहता हूं एक search मैं जो select करूं उसी का data मुझे आए तो उसके लिए हमें दूसरा तरीका अपनाना होगा जो कि सारे अबलेबल है चाहे हो Excel 2007 हो 13 16 हो उसको बोलते MS query तो data में जाते है get data और यहां other sources में आपको यहां पे दिखेगा from Microsoft query मैं इस पर क्लिक करता हूं और क्लिक करके मैं यहां से भी data को link कर सकता हूं Excel Excel file है Excel file को select किया अब यहां पे अपनी drive में जाए यहां से अपनी folder में जाए और यहां से अपना data select कर लिए अब अब जब first time first time करेंगे ना तो इस तरह message देगा OK कीजिए first time में message एक देगा तो यहां option पे आना है और system tables पे क्लिक करना है अब देखिए data आपके सामने है हम इसको यहां से select करते हैं next इसके कोई conditions लगाना है तो लगा सकते हैं कि मुझे city में इकवल टू एक पर्टिकुलर शिटी चाहिए डेली next next and finish मिरे पास यहां सिर्फ डेली डेटा मेनू बार में आते हैं, गेट डेटा फो यहाँ पे from other sources, Microsoft QD और एक्षिन फाइल को सेलेक्ट करके हम OK करते हैं डेटा को सेलेक्ट करते हैं अग OK और यहाँ से हम जो जो कॉलम चाहिए, जिसे मुझे डेट का कॉलम चाहिए, नेम चाहिए, सिटी चाहिए, एरिया नहीं चाहिए, क्वान्टिटी और इमार्पी चाहिए और हमारा इमार्पी चाहिए हमने चूज करें then next city पे मुझे condition लगाना है एक equal to हमने आपे बोल दिया जिजिया next, और भी चाहिए condition तो और भी condition लगा सकते है sort करना है, तो sort कर सकते हैं otherwise next और यहां पे finish और यहां पे आगा, अब मैं चाहता हूँ कि मैं यहां पे एक select और यहां पे लिखा पूने और जैसे मैं पूने टाइप करूगा या पूने को select करूगा मेरा data पूने पे change होना चाहिए so मैं और मने कि data दूसरे फाइल से import करना चाहता हूँ तो दो चीज़ती पुरा पुरा data import कर सकते है उसके लिए मेरे from file में Excel का option बताया और Microsoft QD के तरीके बताया Microsoft from Excel वाला पार्ट जो है ओ पावर QD जो है 2016 और 19 में है बट इजो तरीका बता रहा हुए सारे versions में अब इसमें मैं एक तरीका और बता रहा हूँ कि मुझे इस में से कोई particular city यहाँ पे चेंज करो यहाँ पे लाइट अपडेट होता रहे हैं जैसे कि हम लिस्टिंग के क्लासे में किया था तो इसको कुछ नहीं करना है इसके लिए आपको थोड़ी सी सिक्वल के रोलेज होनी चाहिए आप डेटा में नुमार पे जाए क्यूडिया इन कनेक्शन पे जाए और इस पे राइट क्लिक करके इसकी पोपर्टी पे आए जब पोपर्टी पे आएंग पेड्रान पेरामीटर करना है मुझेग है पहले जो दिफाइन है उसको डिलीट करकी उसके जगह पर हमें कुष्चन मार्क देदेना है को जैसी आप उसफे पूचे का परामीटर पेरामीटर जहाँ पर जहां पर आपको चेंज करना है वहां पे आप सेीलेट कर sería rate करना है मुझे इसमें इसको पहले निफाइन है उसको delete करके उसके जगहाँ पे हमें question mark देना है जहांपे आप Coach अध़ करना है वहांपे आप your use this reference in future and refresh automatically when the change your value यहां पे select कीजिये add ok कीजिये अब देखी पूने का आ गया अबम में यहां जैसे जैसर टाइप करूँगा यहां देलही किया देलाहप के दापने आगिया जिजन के तो जिटूर कד भी इसलेकT कि यहां तो लाइट चली गई और में अब देखने पाया क्या बताया आपने कि बीज बीज में लाइट चली जा रही और यहां सारा डिस्तर बजा रहा है कि अच्छा बागरों को समझना आया क्या है कि अलग एक डेटा में अलग डिवाइस में डेटा पड़ा हुआ है तो हमने आपको बताया था फ्रॉम फाइल वाला एक्सल वर्क बुक बना उसमें किया था कि पुड़ा का पुड़ा डेटा आ रहा है लेकिन मुझे पुड़ा ड़ा डेटा नहीं चाहिए कुछ स्लेक्टेट कॉलम चाहिए और दूसरा मैं जब अपने सिस्टम पे चेंज करूं जैसे मैं यहां पे को इसके लिए आपको जाना है फ्रॉम फाइल मैंक्रोसॉफ अदर सोर्सेज और यहां पे मैंक्रोसुफ क्यूरी में है अट्र पाइल को स्लेक्ट करना है और यहां सविड़ पालभ याजर्ट लिए पर फाइल की लिए पर फाइल को सभी इसके बाद यहां जो जो टेबल चाहिए आपको टेबल देल्च और ध्यान देखेगा जब इसको ताम यूज करेंगे यहां कुंश रप्यों के लिए नो सिस्टम टेबल में तो फॉस्ट टाइम बस इसको ऑफ्शन पर क्लिक कर देना है कि तुरह आज वाले में सिर्फ नहीं आएगा सिटी मुझे पांटिटी चाहिए मुझे इमार्पी चाहिए इसी मुझे दुर्की वाले में सिर्फ कर रहा है अधिया नहीं दुर्फ नेक्स्ट पीजिए कंडिशन अप्लाई कर मैं सिटी के उपर इक प्रफ नेक्स्ट नेक्स्ट एंड फिनिश अधिया अधिया तो यह जो क्वेरी काम ने यूज किया उसके लिए हम यहां कर सकता है अभी बताएंगा आपको इसमें एक और फैदा है अब मुझे इस से लिंक करना इस को तो उसके लिए हम यहां करते हैं क्लिक करते हैं राइट क्लिक इसकी पॉपर्टी में जाते हैं यहां देखिए अपने वैलू को से लेकर नीचे दोर चेक बॉक्स के क्लिक करते हैं डैलोग मेरा डेटा क्लेक्टेड इस से क्नेक्टेड हो गया यहां पर जो भी सिटी डालूगा उसी का डेटा है कि अद्सक्राइब करें तो अब अगर अब भी अब कराना यह तो और क्राश्व नहीं नहीं और श्रीक्री करके अच्छा ऐसे एक अब कि अब आगे बढ़ते हैं इसमें अब जैसे कि यह तो जो मैंक्रोफ क्यूरी के बारे मता है ऐसे ही इसमें आगा कोई निदर तो आप मायक्रोफ क्योडी में जाएं और इसलिए होनी जाहिए से कैसे लिखना है आगा सिक्वल जानते है इसको हमें सेलेक्ट करिया अग्यख़ इसमें आईए और आप जो भी जो है वह आप यह और उसी आपसे डेटा करना है वह भी टैक्स तो मैं यहां टैक्स और सीएसवी में क्लिक करूँगा और हमारी फाइल है यहां सीएसवी फाइल होगी नोटपैड और सीएसवी दोलों इसमें एक साथ करेंगे तो आप से पूछेगा यहां बेक ची और देखिए इसका इस तरह का आएगा यहां से लोड करेंगे तो डेटा आपका लोड होगा उसके बाद अगली जो हमारी आती है इसमें वाता है आप लोगे पास पीडियाफ फाइल होते होंगे पीडियाफ पर टेबल बगर होता होगा अब उसको कैसिस में लाना है तो चली हम एक छोटा सा टेबल बनाते हैं ठीक है पीडियाफ के लिए पीडियाफ पे स्कैन तो नहीं होगे न मत पीडियाफ टो नहीं होगे न करा फासे रास हमिसरे फोले करेंगे स्सल्ट का प्राशे इसमें 40 गाव्य Любal फल डवेल ará fry analyzing कि थे हैं कि अभी पनी कि जाय बडर 안के कि यद वडर कि बूद झाल झाल कि इसको हम बोटों लगा देते हैं कि अरेवले को बूल्ड कर देते हैं और यहां पर थाएं इस फाइल को हम प्रिंट टू पीडिएफ कर लेते हैं यह से बैस पीडिएफ कर लेते हैं लेकि ध्यान रखें कि इसका विर्थ एक ही पेंज पर हो अब मुझे इस पीडिएफ को उस टेबल पीडिएफ में से और भी चीज़े नीच हो सकते बस मुझे इस टेबल को लाना है इसके लिए हम यहां आते हैं डेटा में नुबार के अंदर डेटा में नुबार में हमारे पास होता है या गेट डेटा फ्रॉम पीडिएफ इस दीडि को सेलेक्ट कर लिया और इंपूर्ट देखिए नया जो पावर क्यूरी है बहुत ही समझदार है इसकी जो अच्छी है पूरे पेज में से टेबल को इस ने देखिए आपका पेज आ गया इसमें सब लिखा हुआ है न सर आयक्स बगरा उसमें हेडिं में कॉलम इसमें से टेबल को रीड करके इसने जस्ट टेबल नहां दे दिया देखिए सब्सक्राइब करता है अब इसी चीज पर मैं आगे बर रहा हूं की पता है मुझे तो मिरे पार डेटा नाम का देखिए अब इसको देखिए पीडियाफ को लोड करने से पहले क्या धिहान रखना है अब देखिए जो पीडियाफ आपका है इसको आप लोड नहीं कर सकते हैं देखने हैं सब्सक्राइब रिजन लोड कर सकते हैं लेकि डेटा नहीं आएगा पहला प्रॉब्लम है कि इसमें बॉर्डर नहीं है मैं सब्सक्राइब कि दूसरा इसकी जो है पर स्पेंच पें नीचे वाली पेजिस पे इसकी हैंड़िंग नहीं है आप आश्याइज को लोड करने में काफी दिक्कत होने वाली है तो किस पेडियाफ फाइल को लोड किया जा सकता है तो चलिए उसका एक्जामबल भी हम आपको देते हैं आपके आपके अभी निए यूशिय निए? अबीट नहीं को मिलाइब हैंजी? उला कीविय कर दो? पर आपकेद। अच्छा! उपर को मैं आपकेज़ाई जडार भीए चैनst जिए दो कि अभाई bikinku देंक कि अभाई के अभा हमाद क्लेट हमलोग시 मैं तुम हाएं पर राल राल इनान टॉल्ड शे, झात दो झाल वाओ झाल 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 ही, और श॥ारि करेतों मिलीं के देखी और फोल झाल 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 वहनुत किन में आं ... एक बरी सी फाइल है में पास डेटा फाइल है उसको PDF में गर्वाट करने से पहले दो चीज़े पहले चीजे मुझे इसको बॉर्डर करना होगा दूसरा इसको और फिट कर दीजिए कॉलंग का विर्थ दे दीजिए कटे नहीं अगर कटता है तो फिर और वीजिबल नहीं होगा इसकी जो विर्थ है ऑर्टमेटिक के जगाव पे वान पेंज कर दीजिए कि एक पेंज पी प्रिंट आना चाहिए उसके बाद प्रिंट टाइटल में आईए और यहां रोज रिपिटेट ऑन दटॉप इसको सेलेक्ट किजिए इससे फ़र्ग नहीं पढ़ता कि अगर आट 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 अब मैं इसको जोडिए अब देटा इटना इसका है तो अब यह तो फिंटी थृ पेजिस का है हमारा है और देटा मारा और्गनाइज वे में होना ची रखा होना ची तो जिसी कि आपने बोला रहे कि आपने टेबल्स पे है तो टेबल्स का गार्ड बिल्कुल सेम हुआ अब तो एक ही बनेंगी तो इसी एक्जाम्पल को मैं दिखाने जा रहा हूं आपको कि मैंने यहां पे डेटा में लिक्ट में गया फ्रांपाइल टीदेफ हमने स्लेक्ट किया और डेटा में हमने इसको इंपोर्ट पे थुरा सा टाइम लगाएगा सर पेसे रखिए तो कि वो 53 पेजिस को अरेंज कर रहा है तो थुरा सा टाइम लगाएगा विवेन फ्राइम प्रे अधिय। पुर्णियोव पार डुक दुर्णियो ढishing कर दोर अगा è झाल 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 जब तक ही ला रहा है तरह मुझी जो ओफेस्टिस्टिफाइफ है इसका सब्सक्रेप्शन कितने का है तकरीबन आपको आपने शाल कि इसका है और चार सो पे सिंगल है और छे सो पे पांच शे फैमिली पांच प्रमंत है कि यहां तो यह देखिए देखिया सब्सक्राइब कर दिया पूरा सब्सक्राइब कर दिया और अगला कोश्चन आता है कि मेरे पास एक लोकेशन है जिसमें एक फोल्डर है और फोल्डर में मेरे पास कई सारे फाइल से दिखाया मंतली है और मंतली फाइल में डेटा है मुझे इस डेटा को एक के नीचे एक के नीचे अरेंज करना है जैसे कि आपके पास मान लेजों की कि एक महिने का डेटा आया हुआ है 31 फाइले आई है 31 फाइलों का सेम है मतलब कि आपका कि फॉर्मेट बिल्कुल सेम है अब सारे फाइल को ओपिन करके एक के नीचे कॉपी पेस कॉपी पेस कॉपी पेस करना है कि इसका यूज हम कर सकते हैं देखे आगे सब्सक्राइब करें अब चलिए अगली एक्जाम्पल के तरफ बढ़ते हैं इसे मैंने बताया आपको कि मेरे फॉल्डर में कई सारे फाइल से तो आपका यहां डेटा मेनु बार में यहां पर देखेंगे तो फ्रॉंग फॉल्डर प्रॉंडर क्लिक करेंगे तो आप यहां पर जाते लोकेशन में तो इसमें हमने इसको ओपन करता हूं इसके इस जिए नहीं फाइल के लिश्ट है और फाइल का लिश्ट यहां पर देदिया है ठीक है मुझे फाइल का लिश्ट नहीं चाहिए जबन करना है तो यहां पर देखी कम दिख रहा है ना एक होटार लोड कर देंगे तो जैसे जो दिख रहा सेम लोड उजाए किक मेन कर दूं तो फीर एक के नीचे एक कमाइन नाट नहीं मेन लौड कर Κटा हुआ कर सीग सेलेक किया मैं यहां पर यहां स्रंज का गया सब्सक्राइप लिस्ट आगया एक देटा देख निचे है अण समय का देटा यहां नीचे शाब कर दैकने अब एक मिनिट में बंद हो जाएगा अपली एक बार कर लिजेगा अगर इसमें नहीं था उसका ब्लैंक आ गया अगर इसमें न सर हम मान लिजे अब इसमें जो डेटा है उनके बीचे ब्लैंक रोज भी हैं कम्प्रीट कम्प्रीट ब्लैंक उससे कोई प्रॉलम नहीं है कि अगर आगा कि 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 आसो दिर्जी अपकारो स्थयान दो पॉप आए हेलो तो अत तो भेशा पॉप आए में यह कुछ दीन के गटांविश के धिर्न के वियुजू को एलो स्थयान। अगर यह फाइल जिप पॉर्मेट में हैं तो क्या कभी एक माइन हो पस्की है उसको अजिप करना होगा वो अजिप करके वैसे अजिप करने जगा न फिर हो जाएगा तो वह भी सम्माइन हो जाएगे सब को एक मोटे रखना होगा अजिप को खुलने की जरूरत नहीं है और अगरे मैं ने जब पूछ पूछ से हैं तो पूरी की पूरी पूरी रोड ब्लांग है तो मैं भी डिएक्ट कर सकता है तो उसके उसके उसेल कर जलता है यहीं समस्य होई कि पहला जहां तक ठीक है महतुकर सिस्टम ने डेट उठा लिया लेकिन जैसे भी ब्लैंक रॉवाइस के निचे का सब चुड़ गया दो पूरी की पूरी पूरी रोड लाइक तो तो मैंने स्लेक्षिन में थार जी बताया था सर तब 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 सब्सक्राइब नहीं हो पारा उनके लिए पार्लम मेरीस्ता से बनाएगा है कि डेटा देशा होगा उस हिसाब से हम पर आएगा अब चलिए एक तरीका बाद आता हूं इसे आपने देखा कि पूरी के पूरी फाइल उन्हों ने लिया बात कर रहे हैं आपने देखा की उपार जैसे हमारे पास आपके सामने एक फाइल है हलाकि इसकी वीडियो में आप लोगों को भेजी थी श्याम जी ने रिक्वेस्ट मैंने बना दिया था श्याम जी आद है श्याम जी आदे माइक्रोफोन ने बेंदा है अब यहां पर मैं देटा हमने किया इस फाइल को पर सेलेक्ट सेव करना होगा तो यह फाइल मेरे पास है अब इस फाइल के जितने भी फाइल है कि देता है एक के नीचे कोपी पेस करना है इस डेटा को एक के नीचे एक के नीचे एक नीचे को भी कि डेल एंड कि टू उसके में आप कर सकते कैसे देखेता आप जब यहां पर फॉर्म एक्सल को सेलेक्ट किया था एक चीसा है आपने गौर किया होगा आपने देस्क टॉप में है शायद देस्क टॉप में मुझे लग रहा है इसको इंपोर्ट करते हुए इंपोर्ट करते ही जितने भी फाइल दिख रहा है यहां पर सिल्एट मुल्टिफल फाइल और यहां एक एक को क्लिक करें आप डायत्ति इसको लोड मत किजिए बना क्या होगा कि सारे कैसारे सीट आपको आएगा यहां आपको लोट्टू में जाना है और जस क्रिएट क्रेक्शन ओनली पर क्लिक करना है क्या लिखा हुआ है तो डेटा इंपोर्ट नहीं हुआ लेकिन सबसे क्रेक्शन क्रिएट हो चुका है हुआ है कि अब इसे फाइल में भी कर सकते हैं कि अगर अगर इनमें भी सथ ब्लैंक होगा ना जैसे इसने रोज बता दिया ना कि बगल में किती रोज लाए हैं अगर एक आधमें यह ब्लैंक कर दिजी सब्सक्राइब किसी एक में इस पर देटाइब ऐसे अब लिए फिए वन टाइम नहीं अच्छा एक बार में चलिक तो इस देखनें आपके कहने चाहर हमने सीट फोन में ब्लैंक करते हैं देटा फ्रॉम फाइल में हम यहां पर लुकेशन पर देस्टॉप में हैं अब एक बार देख लिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब हाँ लोड कर जाते हैं और इसमें पॉर्णी क्रियेट कनेक्शन कि टैनलोग उसके बाद यहां हमाएंगे कमाइन क्यूडी में तो हैक मर्ज है एक अपेंड मतलब कि एक के निचे एक के निचे करना है तो अपेंड क्यूडी का यूज करते हैं त्री दो टेबल को लिए एक टेबल को यहां रखें फिर उसके नीचे साइड टेबल को और यहां पे रख सकते हैं जो जी सिक्वेंस में रखना है उसक्वेंस में आराम से रखना है एंड ओके कीजिए करते हैं यह आपका पाउर क्यूड पर चला जाते हैं आगया और यहां पर आपके पूरा डेटा दिख रहाएं आप अब यहां पर लोलन क्लोच आप यहां कंबाइन हो क्या आप अब सीट फोर में हम बात करते हैं यह आपका अमीद सिक्टी टू है ना हमीद सिक्टी टू है यह आपके इस तरह से हम एक जड़ा सीट्स पाइल को या सीट्स को आपके इस तरह से हम एक जड़ा हो बार्स कर सकते हैं लेकिन हैं नहीं है तो ब्लैंड कर देगा लेकिन कोई हैं आपको फाइब को बेस लेना होगा हुआ है यह तो आपके की बात में हम बात करते हैं रिलेशन सीट रिलेशन सीट जैसे कि मेरे पास एक डेटा है यहां पर आइडी माले में पास एक सेल्स आइडी है स्वार में लोगर वर्जिन्स में काम नहीं करेगा यह जो अपने किषे खुरी में साओड दो फिर किए मैं क्यों अब्सलिए पिश्टर स्ट्री ने गो आपके कि नंदर जाए सब के नोलेज है सब के पास नहीं वो भी नहीं है तो मतलब यह पॉसिबल नहीं है न उसमें पॉसिबल है बट उसके लिए आपको सिक्वल कुई सीखना होगा अधर पहले बताया था मैंने एक ग्जामपल बताया था इसका माक्रोसोफ क्यूरी का जिसमें हमने फिल्टर का इस्तमाल किया था तो अ मैं आपने डेटा यू इन रहुत मैं अपने डेटा पर संजाएगा तो यह आपको क्यूंध गी लिखा वा समझ भी नहीं में डालना तो इसलिए मैंने उस पार्ट को छोड़ दिया है हमारी हमाइस की कोर्स में हमें सिक्वल हमें इसलिए डाला हुआ है मैंने पास यहां पे सेल्स का डेटा है और यहां पे मैंने पास मालिजे कस्टुमा है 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 तो यहां हमने पीबट टेबल में किया तो इसमें पावर पीबट टेबल बताया थे आपको स्में ऎन्त यहां है मुझे क्या करना है कि यहां पहें सेल्स का देटा या सेल्स या mer Pioneer मुझे इस डेटा चाहिए जैसमें सेल्स की सिटी और उसका है कि दोनों आना चाहिए बड पासी है कि मैं इसके लिए वी लुक प्यानिक अज़ेसा प्रामुला अप्लाई नहीं करना चाहता हूं तो उसके लिए यहां हम सेवेज पर आते हैं पहले पर फाइल को सेव कर लेता हूं और उसके बाद हम यहां आते हैं गेट डेटा में फ्रॉम फाइल इंपोर्ट किया अब इसमें मुझे दो शीट से आएंगे दोनों शीट को सेलेक्ट करना है अब इसमें किया करेंगेट करनेक्शлосьірगें करना है आप जर्ट केलेट्स कर लेक्शन सलेक्ट हो जाता है तो यहां बढ़ना यहां को कि कमायन के वी में मोज क्यूरी में हम यहां पेसरेक्ट करते हैं सेल्ज को और और यहां सिलेख करते हैं कंस्तमर को भी और बोलता है कि सेल्ज की सैलस साईडी और कंस्तमर की के आइडी दोनों सेम हैं बस इसको सेलेख किल कİला है इक twe soon हो जाएगा गैड्स कर आइप आट्स वर्यों पर चला जाएगा repetitive हाँ अब यहां पे देखें country कस्टमर का सिट टेबल दिख रहा है आपका नेंब डेटा डेटा पका नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे क्लिक करके आपको चूज करना हो हूं कि कस्टमर के चाहिए किया तो मुझा नेम और सिटी छाहिए हमने select किया and okay कर दिया अब देखिए name और city दो नया column इसमें add हो गया then load and close कीजिए यहां पर data आपका add हो गया जाएगा इसमें customer का name और customer का city आपके सामने दिख रहा है करा को आपके से में इसमें अधुर मोगा खर्क्रा करतीए ने कॉ और हमड्रीश दिख को दोड़े सीहा हो दूसरे में देखिनानए और आप बात करते हैं पावर क्यूरी के बारे पावर क्यूरी के जरूत क्यों पढ़ती है पहले चीज को जाने है कि क्या होता है कि आपका डेटा है आपने आपको कुछ कैल्कोलेट करके लाना है समझेब आपका डेटा है आप कुछ डेटा को डेटा को लाने से पहले पीछ कटैल कोलेशन करने है कुछ चैंजिंग करने है वह वह समय नुए हम पावर क्यूरी का इस्तवाल करते हैं तो कैसे करते मैं बताता हूं मैं डिक को सिलेक्ध किया और यहा ओंट लिक्रा खाओ यहां पर प्रिक करेंगे करेंगे पमर पीद कocket अब अब मैं जानता हूं कि कुछ लोगे पास Office 365 नहीं है फिर भी आप चीज को सीख लें को आजने कल तो ऑफिस नाइंटी आएगा ही आए अभी आप लोगें पर काम कर रहे हैं एक जाल दो साल तीन साल बाद मिलेगा इसा तो नहीं है जिन्होंने कर रहे हैं तो आप अपने आपको अपडेट रहेंगे तो आपके पास मिलेगा तो यूज कर सकते या फिर आप दिमांड कर सकते कि मुझे हायर वर्जिन चाहिए तो बहुत अच्छी चीज है पावर क्यूरी वह सीख लेजिए पावर क्यूरी सीख लेते तो फिर आपको पावर क्यूरी चलता है तो पावर क्यूरी पर आए जो कॉलर है यहां पर कलर दिख सकते हैं इसमें हम कुछ भी चेंज करेंगे तो से बहुत जा लेजिए जिए और इसमें से हटाने हैं तो राइट क्लिक कीजिए और यहां आपको रिमूव या डिलीट आएगा कीजिए करते हैं आपने कॉलंद्फ को यहां से निक्री एख कर सकते मैं इस इस तरह कर सकते हैं कि जैसे महां लिजे कि मेरे पास डेटा में क्वान्टिति और MRP है जिसे इमाउंट कैल्कुलेट करना है तो यहां एड कॉलम मुँपर दिख्रा होगा उसमें जाहिएगा कस्टम कॉलम पर क्लिक किजे तो यहां पर इस तरह से आएगा यहां पर कॉलम का नेम डिफाइन किजिए और क्या करना है तो आप यहां आपने फॉर्मुले डालिए कि मुझे क्वान्टिति करना है कि यहां पर देखिए नो साइंटेक्स आए रहा मतलब कि आपका वर्मुला प्लिकुल सहीव है तो अब यहां पर सब्सक्राइब यहां पर सब्सक्राइब देखिए यहां पर आपको देना होता है तो परसेंटेज को लिखें और डिवाइड बाई हंडड़ करो देन दूशे चाहती है क्या इसमें हम वक्षीट फॉर्मुला भी स्वाल पर सकते हैं अब कॉस्त जैसे कि में पास डेट है मुझे डेट में से इसका मंद अधिए तो कस्तेम पर आया और यहां पर हमने फॉर्मुला रगाया मंध का और उसके बात हमने यहां पर क्या किया मंध का फॉर्मुला देखिए मंध और मंध में हमें देट देते हैं अपना देट क्या है हमारा यहां देट अब इसको कि देखिए मंध नंबर में आया है तो इसी को इसी पर क्लिक करके हम कि आपको बताता है कि आपका फिल्ड की स्काइब के इसे वन टू थी है मतलब के नंबर फिल्ड है क्लेंडर लगा हुआ है मतलब कि यह टेक्स्ट है इस पर क्लिक करके चेंज करेंगे ना सर जैन तो नहीं कर देगा इस पर क्लिक करते हैं तो एक्सल में सिंज के लिए हम लोग टेक्स्ट फॉर्मूला यूज करते हैं यहां यहां में मत राज़ता हूं एक्सल में हम लोग टेक्स्ट फॉर्मूला यूज करते हैं यहां पर मैं देख पा रहा हूं कि मेरे पास टेक्स्ट फॉर्मूला करते हैं कि आए यहां पर फॉर्मूला आता है फॉर्मयट का फॉर्मट फॉर्मूला आना चौहिए की ऑट यहां और इसके अंदर अपना डेट विए हमारा यह यह बाद गट बालते हैं अब राइकर पे प्रोज करते है जो सांटेक्स है रहा है एक नया कॉलन एड़ टेक्स्ट फॉर्मेट जेट अपर जब लिए जो हम खांदे काती है यहां भी पुछेज़ क्या था एड़ कॉलर पॉर्मेट इसमें जो टेक्स्ट फॉर्मेट किया यह इसको मन्थ नहीं करेंगे यह ठीक है चाहाँ प्रावर जीट प्रटे पंदे प्रटे इसमें जो टेक्स्ट डेट की जोगा मन्त नहीं होगा यह जो टेक्स्ट फॉर्मेट लिखाया इसको सामने बिशिपाया इसको डेट को चेंज करना ओकी आपने टेस्ट राट बनाए प्रटे प्रटे मन्त नेल मन्त नेल मैं आइकन ओपन किया यहां पर हम मन्त का फॉर्मूला लगाएंगे आपको आपको मन्त करूंगे इसको कि अपको तो इसमें जैसे कि अबने बताया कि इस तरह से फॉंक्शन वगरा आप लगा सकते हैं जब फाइनल हो जाए इसमें आप यहां से कर सकते हैं लोड एंड क्लोज इसमें और क्या क्या हो सकता है चले मैं बताता हूं अब जिसे कि मैं एक फाइल अलड़ी सेव फाइल लेता हूं डीसी दोक्मेंट से लेता हूं अब मिरे पास एक डेटा है अब सोफ चेंज करना चाहते हैं मैं पास डेटा है त्लिबर्ट फॉर्मेट में अ इन के विता भी मेशीं धर जालो हुआ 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 है तो च्ट बुद कर दो जब फो फे मैं तो है ए इस तरह के इसे चोटा को ला में लेकि बड़ा भी गो सकता है लेकिंगे मुझे डेटा जो लाना है इस तरह से नहीं लाना है को कि इस तरह का डेटा ए पर हम लोग है पहुत साइज काल्पिलेशन फॉर्मेटिंग और और बाकी चीज़ें नहीं कर पाते हैं कि इसको अन्पिवर्ट करते हैं कैसे मुझे करना यहां पर कि नेम मंध मंध स्पेस अब मुझे इसको कि आओ तो मुझे इसको वन बाइवन करना परेगा इस तरह से और इसके नीचे पिर इसके नीचे तो इसमें लगेगा ताइम तो क्या कुछ और तरह तरीका है जी हाँ तरीका है अन पीवर्ट करते हैं हम यहाँ पर डेटा में जाते हैं फ्रॉम फाइल और उस सीट को सेलेक्ट करते हैं जिस सीट पर डेटा है और करते हैं ट्रांसपॉर्म जब ट्रांसपॉर्म आप करते हैं तो यहाँ पर डेटा कुछ इस तरह से दिखना है तो इसमें हमें क्या करना है चास फॉर्म में आपको जाना है चास फॉर्म में जाने के बाद का अन पिवर्ट कॉलर दिखा दो लेकि इसके लिए आपको अपना जो हैड़िंग और नेम इसको छोड़ दीजिए और बागी जितने भी कॉलन्स है उसको सेलेक्ट करें फिर किजिएगा यहां पे अन्प्यूवर्ट कॉलन्स यहां पर देखिए एट्रिब्यूट आगे जाए और यहां पर इसकी वैल हो आगे डेटा आपका अन्प्यूवर्ट हो गया मैं इसको लोड़ एंड क्लोज कर देता हूँ आई सर करेंगे हम एडिट पर क्लिक करेंगे तो वापस नमारा पावर क्यूरी खूल किया जाए अब इसमें जो भी चैंजिंग करना है आप कर सकते हैं तो यहां में एक डेटा इसी के अंदर रखना चाहता हूं सीट पे ने तो आप एंटर डेटा भी खिलिक रहेंगे तो यहां में आप अपने लिए कोलं त्यांट पर सिंटे हैं मन्त एंड लोकेशन इस तरह से में डेटा अब देटा किसी सीट पे नहीं है यह पावर क्यूरी के अंदर हम लालना है कर दो झाल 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 इसको टेवल का नाम देदीजिया यहाँ पर देखिये एक टेबल यह टेवल लिस्ट यहाँ दिखता है कि इसके बगल में इसक्रीन में मिझे दिखे नहीं पा रही इसक्रीन कुछ इस तब इसक्रीन आपको दिखा है इस ब्लैक होगे यह स्क्रीन यहाँ देखिये आपके सामने क्यूरी है यहाँ देखिये आपके सामने क्यूरी है यहाँ भी देखिये मर्ज क्यूरी दिख रहा है रहा है तो मैं इसको कैंसल करता हूं और इसको सेलेक्ट करता हूं इसको अब यहाँ में 2 चीज़े एक हैं और अफ्याद करेंगे लिए निएज दोनों को मर्ज करा और अब the specific dimensions ऍधम सेलेक्टर जैन है कि इसमें जिसको जिसके जरीए आप लिंक कर रहे हैं किसी एक में यूनीक होना चाहिए समझें का नियम है यहां पर देखिए हमारे शीट 3 में जैन मल्टिपल टाइम रिपीट है नो प्रादम बट डीटी वाले शीट में सिर्फ वन टाइम अगर डीडी वाले शीट में मल्टिपल टाइम्स होते हैं यहां पर आपको इलेशन सीप नहीं क्रीट होता है डैट ओके अब यहां पर आ रहता है डीडी डेम इंग है इसका कौन सा फिल्ट चाहिए तो हमने यहां पर बुला कि मुझे मंत और लोकेशन दोनों चाहिए है किया करते हैं हमारे पर मंत और लोकेशन दोनों आ गया है थे थी हमारी पाव और क्यूरी तो कॉंप्लिकेटेड है और इसमें और भी जदाए ड्वांस है लेकिन फिलाल आप इतना सीखें इतने सीखने के साथ अगर आगे मरते हैं तो आपको और जी चीज़े समझ में आ जाएगी जहां पर प्रॉल्लम महं है हम मैंआपको हेल्फ करने के तियार ही हैं अख हम बात करते हैं बे आपические का कि सिघाटिंग कैसे करें बतलब किसीं इंटरनेट के डेटा को कैसे हम एक्सलिक लेकर आपके कि इसके लिए मैं सबसे पहले अपनी साइटों लेता हूँ मेरी साइट का एक पेज है इंटरनेट की पेज की वाली साइट पर बढ़ी हुई है अब मुझे इसको अपने एक्सल सीट पर लेकर आना है तो कैसे लेकर आएंगे जो भी बर्जन हो आपको दिखेगा देटा मेनु बार में फ्रॉम बैब फ्रॉम बैब पे क्लिक कीजिए और डेटा को पेस्ट कर दीजिए अपने लिंक को पेस्ट कीजिए और पूपर देखिए और देखिए इसने डॉकुमेंट की पूरा रीड किया क्या है एस्टी में लेकर दिखा रहा है और यह टेबल को रीड कर लिया और मैं इसको लोड करूंगा तो पूरा का पूरा टेबल यहां आ जाएगा अब यह टीकी टेबल फोर्मेट विटी अब मैं को विप साइट लेता हो जैसे कि मैं लेता हो वा इसमें एक चीज एक चीज और पताईएगा ना मानली जैसे कभी किसी वेब पेज में जो डेटा होता है न उसमें पेजिग लगी होती है जब आप दूसरे पेज पे जाते ह आप हर पेज़ बस्तों हो जाएगा कि यह का उसका नहीं हो चाहिए प्यूरी तो ने कि यह तो कि आप दिखे का विजिबल हो गा ना जैसा मानली जिए तो दिखे का श्रु आप विजिभल रहें जा झाल ना जैसे मानली ने बीड़ों कि अख दो लिगी नीर जो यह वेपज है इसमें जो जो भी पहला पेज होगा उसमें जितने मानी जै दस रिकॉर्ड है तो दस के दस रिकॉर्ड आजाएंगे अब उसमें अगर पेजिंग होकर करके माल लीजिए व्हाम चाहते हैं कि 20 के 20 का डेटा आजाए अपको वन बाई एक अलीजिए लना उस नहीं लिंक चेंज मिश्च नहीं होता है। यहां पर बेब व्यू है हमारा बास तो बेब व्यू यूज किजिया और यहीं यहीं वेब व्यू है, यहां अपका टेबल व्यू आता है। कर लिया और इसको आप यहां से लोट कर सकते हैं कर दो कि यही होते हैं हमारे हैं जैसे हमारी जो वेब साइट काई सारे पेज से तो आप बेब स्केप्टिंग कर भी ले सकते हैं तो अब ले सकते हैं वह भी हंड्र परसें थोड़ी देता हैं अब जिसमें साइट में टेबल नहीं है उसका लोग करेगा ने हमारे जो वेब साइट है उसमें क्या है उसमें पेजिक रहा कर रखते हैं अब की बात को आपकी डॉट नेट पे बनी ही विब साइट है जो पेजिस करते हैं उसके आप जेक्यूडी चलता है उसको नहीं लेका है इस सब्सक्राइब एक सेगें जगा अब नमसे अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जी ठीक है अज़े एक बार और जो है डिस्क्रेट होगा तो एक बार अप्लेक कर देगा अब लों कोष्टन्स करें तो कोष्टन्स के लिए पासमेट करें पर कोष्टन्स करें शोफ कर दो